yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने योग का एक नया वीडियो लेकर आया हूं। आज हम बात करने वाले हैं भक्ति योग प्रश्न संग्रह की। भक्ति योग को भी यूजीसी नेट के सिलेबस में शामिल किया गया है। भक्ति योग से लेकर कौन-कौन से प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, इस बारे में आज हम बात करने वाले हैं। साथ ही साथ आगे भी हम नए वीडियो आपके सामने लेकर आते रहेंगे। यदि आप यूजीसी नेट की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से करना चाहते हैं, यदि आप योग में लेटेस्ट अपडेट चाहते हैं, यदि आप योग में नौकरी ढूंढ रहे हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। चलिए शुरुआत कर लेते हैं। आज का पहला प्रश्न है, भज सेवायाम धातु में कितन प्रत्यय लगाने से भक्ति शब्द बनता है? आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि भज सेवायाम धातु में कौन सा प्रत्यय लगाने से भक्ति शब्द बनता है। आपको आंसर आना चाहिए। आप चाहें तो इन सारे वाक्य को या प्रश्न को या आंसर को हम कुछ भी कहें, क्योंकि प्रश्न भी यही है, आंसर भी यही है, इसलिए इनको हमने स्मार्ट फैक्ट कहा है। आप इनको नोट कर लीजिए। यदि आप नोट नहीं करना चाहते तब आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ दस रुपये में। अगला प्रश्न, भक्ति शब्द का अर्थ है सेवा, पूजा, उपासना, संगतिकरण आदि। भक्ति शब्द जो है इनके बहुत सारे अर्थ हैं, जिनमें से कुछ मैंने अभी बताया आपको कि सेवा है, पूजा है, उपासना है और संगतिकरण है। यह प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि निम्न में से कौन सा भक्ति शब्द का अर्थ नहीं है, जिनमें तीन आपको यही मिलेंगे, एक कुछ हटके मिलेगा और जो कुछ हटके मिलेगा उस पर आपको टिक लगाना होगा। अगला प्रश्न, नारद भक्ति सूत्र में कहा गया है सा तस्मिन परम प्रेम रूपा, अर्थात प्रभु के प्रति प्रेम भाव ही भक्ति है। आपसे अलग-अलग ग्रंथों के बारे में पूछा जा सकता है कि नारद भक्ति सूत्र में क्या कहा गया है या अन्य ग्रंथ में भक्ति के बारे में क्या कहा गया है, तब आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि भक्ति योग छोटा टॉपिक तो है नहीं।
अन्य अन्य ग्रंथों में अन्य अन्य प्रकार की डेफिनेशन आपको देखने मिलती हैं, आपको आना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि नारद भक्ति सूत्र में क्या कहा गया है भक्ति के बारे में, यह आप याद रखेंगे। प्रश्न पूछा जाएगा कि नारद भक्ति सूत्र में भक्ति के बारे में निम्न में से क्या कहा गया है, या फिर नारद भक्ति सूत्र की परिभाषा क्या है। चार ऑप्शन आपके समक्ष होंगे, सही ऑप्शन आपको चुनना होगा। अगला प्रश्न, सांडिल्य भक्ति सूत्र में कहा गया है सा भक्ति परानुरिक्त, परानुरक्ति ईश्वरे, अर्थात ईश्वर में परम अनुरक्ति ही भक्ति है। मैंने अभी आपसे कहा था कि अलग-अलग ग्रंथों से आप, आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर अभी मैंने नारद भक्ति सूत्र की बात की थी, अब मैं सांडिल्य भक्ति सूत्र की बात कर रहा हूँ कि सांडिल्य भक्ति सूत्र में क्या कहा गया है भक्ति के बारे में। प्रश्न आईएमपी है, आपको आना ही चाहिए। अगला प्रश्न, भक्त के चार प्रकार श्रीमद् भगवत गीता में श्री कृष्ण ने बताए हुए हैं। आर्त भक्त, जिज्ञासु भक्त, अर्थार्थी भक्त और ज्ञानी भक्त। प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है भक्त के चार प्रकार कौन-कौन से हैं, तब आपको बताना होगा आर्त भक्त, जिज्ञासी जिज्ञासु भक्त, अर्थार्थी भक्त और ज्ञानी भक्त। आपसे यह भी पूछा जा सकता है भक्त के चार प्रकार कहाँ पर बताए गए हैं, या फिर आपसे यह भी पूछा जा सकता है भक्त के चार प्रकार किसने बताए हैं, तो आपको याद होना चाहिए श्रीमद् भगवत गीता में श्री कृष्ण के द्वारा बताए गए हैं। अब देख लेते हैं अगला प्रश्न कि यह चारों जो हैं आर्त भक्त, जिज्ञासु भक्त, अर्थार्थी भक्त और ज्ञानी भक्त, ये कौन से होते हैं। तो यहाँ पर आर्त भक्त, गंभीर संकट में फंसने पर जो गुरु का भजन करे वह आर्त भक्त है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि आर्त भक्त कौन होता है। जो गंभीर संकट आ गया तब हम गुरु का भजन करने लगे, गुरु का स्मरण करने लगे। इसके पहले जब तक संकट नहीं था हमने गुरु को नहीं माना, गुरु की ना ही पूजा की ना ही उपासना की, संकट आने पर हम उनको भजने लगे। ऐसे भक्त को हम आर्त भक्त कहते हैं।
अगला प्रश्न, जिज्ञासु भक्त। आत्मा ब्रह्म है आदि को जानने की इच्छा रखने वाले भक्त जिज्ञासु भक्त कहलाते हैं। मतलब जो जिज्ञासा रखते हैं किसी चीज़ को जानने की, तो जिज्ञासा ही से बना है वर्ड जिज्ञासु। जो किसी चीज़ को जानने की इच्छा रखते हैं वो कौन होंगे? जिज्ञासु भक्त। मतलब आत्मा को जानने वाले या ब्रह्म आदि जो हैं इनको जानने की इच्छा रखने वाले। जिज्ञासु से आपको याद रखे, याद रखना है। अर्थार्थी भक्त, जो किसी मकान, वस्तु, जमीन, स्त्री, मान सम्मान आदि की इच्छा को पूरा करने के लिए अपने गुरु का भजन करते हैं, वे अर्थार्थी भक्त कहलाते हैं। यहाँ पर वैसे आपको क्लियर हो गया होगा, यहाँ लिखा है अर्थ, अर्थार्थी अर्थ मतलब किसी चीज़ के अर्थ के बारे में, हम किसी चीज़ के लालसा के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं कि हमें किसी चीज़ के मकान, मकान, वस्तु, जमीन, स्त्री, मान सम्मान आदि को प्राप्त करने की लालसा है और प्राप्त करने की इच्छा से हम क्या करते हैं, गुरु का भजन करते हैं कि हम भजन करेंगे तो हमें मकान मिल जाएगा, हमें वस्तु मिल जाएगी, मान सम्मान मिल जाएगा। उनको कहते हैं हम अर्थार्थी भक्त। अगला प्रश्न, ज्ञानी भक्त, जो आत्मकल्याण के लिए अपने आराध्य को भजते हैं वह हैं ज्ञानी भक्त। जो स्वयं के या आत्मा के कल्याण के लिए जो है अपने आराध्य को भजते हैं, जिनको वो मानते हैं उनकी वो आराधना करते हैं, उनको बोलते हैं ज्ञानी भक्त। प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है ज्ञानी भक्त किसे कहते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने रहेंगे। अर्थार्थी भक्त किसे कहते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने रहेंगे। सही ऑप्शन आपको चुनना है, बहुत ही ज़्यादा सरल आपको लगेंगे ये प्रश्न। अगला प्रश्न, प्रश्न पूछा जाएगा श्री कृष्ण जी को कौन से भक्त प्यारे हैं? तो आपको बताना होगा श्री कृष्ण जी को ज्ञानी भक्त जो हैं वो प्रिय लगते हैं या प्यारे हैं। अगला प्रश्न, श्रवण, कीर्तन, स्मरण, पाद सेवन, अर्चन, वंदन, दास, साख्य और आत्मनिवेदन, यह ये भक्ति के नौ भेद हैं जिन्हें navdhabhakti के नाम से जाना जाता है।
योग साधक को navdhabhakti के नाम तो मालूम ही होते हैं। योग के लिए बहुत ही ज़रूरी टॉपिक है ये, वैसे सभी को आता है, तो यहाँ पर भी आपको आना चाहिए कि navdhabhakti के नाम कौन-कौन से हैं। यह प्रश्न पूछा जाएगा निम्न में से क्या navdhabhakti के अंतर्गत नहीं आते हैं, तब आपको नौ भक्ति के नाम मालूम होना चाहिए। वह नाम है श्रवण, कीर्तन, स्मरण, पाद सेवन, अर्चन, वंदन, दास, साख्य और आत्मनिवेदन। इनके बारे में डिटेल में भी हमने आपको बताया है। श्रवण, अपने आराध्य देव की बातों को सुनना। श्रवण मतलब सुनना, आप सबको मालूम है। तो अपने आराध्य देव जो हैं उनकी बातों का क्या है, श्रवण करना या सुनना। अब आता है श्रवण के बाद कीर्तन, भगवान की लीला का गायन करना। आपने देखा होगा जगह जगह मंडली बैठती हैं, वो कीर्तन करती हैं। तो वह कीर्तन में क्या करती हैं, किसी भी भगवान की लीला जो उन्होंने किया वो उनका गायन ही तो करते हैं। भजन कीर्तन जिसको हम बोलते हैं, तो वही कीर्तन है, आपको याद होगा। अगला, स्मरण करना, भगवान का स्मरण करना। यह बहुत ही सरल है। हम भगवान के बारे में सोच रहे हैं, भगवान का स्मरण कर रहे हैं, उसी में आनंद उठा रहे हैं, ये तो सभी को आता है, बहुत सरल है। पाद सेवन, भगवान के चरणों की सेवा करना, उसको क्या बोलते हैं हम, पाद सेवन। अगला, अर्चन या पूजा करना, सरल सा वाक्य है, सभी को मालूम। वंदन, भाव भरे मन से भगवान की वंदना करना वंदन कहलाता है, ये भी आप सभी को मालूम है। लेकिन एक बार रिवाइज जरूर करना है, क्योंकि प्रश्न पूछा जाएगा कि वंदन निम्न में से क्या है, या फिर ऐसे भी पूछ सकते हैं भाव भरे मन से भगवान की वंदना करना क्या कहलाता है, आपको बताना पड़ेगा, वंदन कहलाता है। दास्य भक्ति क्या है, अपने आप को भगवान का दास समझना या अपने आप को जो है भगवान का नौकर समझना, वह क्या है, दास्य भक्ति है। लेकिन ऐसा नहीं जैसे आप समझ रहे हैं, दास्य भक्ति से अपने आप को भगवान का दास समझना कि हमें भगवान ने भेजा है, भगवान के तरीके से ही सारे काम हो रहे हैं। अगला प्रश्न, साख, अपने आराध्य को अपना मित्र समझना, दोस्त समझना, सखा समझना। आत्मनिवेदन, भगवान को सब कुछ अर्पण कर देना, जो है सब आपका है और मैं आपको ही सौंप रहा हूँ, उसको क्या बोलते हैं, आत्मनिवेदन करना या अर्पण करना।
नौ प्रकार की भक्ति के लिए पांच प्रकार के भाव होना चाहिए, जो हैं दास, साख्य, वात्सल्य, मधुर और शांत। यह प्रश्न यूनिवर्सिटी में पूछा गया था, इसलिए इसको याद रखना है कि नौ प्रकार की भक्ति के लिए कौन से भाव होना चाहिए, या फिर नौ प्रकार की भक्ति के लिए जो भाव होना चाहिए वो कितने प्रकार के हैं, तो पांच प्रकार के हैं। कौन कौन से? दास, साख्य, वात्सल्य, मधुर और शांत। अगला प्रश्न, जब नवधा भक्ति की चरम अवस्था होती है तब रागात्मिका भक्ति की शुरुआत होती है। यह प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि रागात्मिका भक्ति की शुरुआत कब होती है, तब आपको आना चाहिए जब नवधा भक्ति की चरम अवस्था होती है। अगला प्रश्न, साधक को अपने आराध्य की झलक सजीव दिखाई देती है, कभी आसमान में, कभी पेड़ों पर, कभी जलाशय में, तो कभी मंदिर की प्रतिमा में। जो साधक होते हैं उनको अपने आराध्य की, जिनको वो भजते हैं, उनकी झलक जो है अलग-अलग चीज़ों में दिखाई देती है। वही वर्णन यहाँ पर मैंने किया है। देख लेते हैं जल्दी से अगला प्रश्न। रागात्मिका भक्ति की चरम अवस्था पराभक्ति है। यह साधक की उत्कृष्ट एवं अंतिम पराकाष्ठा है। पराभक्ति में द्वैत नहीं रहता, उपासक और आराध्य एक हो जाते हैं। साधक को एकमात्र परम ब्रह्म का साक्षात्कार होता है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर याद रखना है कि रागात्मक, रागात्मिका जो भक्ति है उसकी चरम अवस्था क्या है, पराभक्ति है। और दूसरी बात आपको या-, याद रखना है कि पराभक्ति में जो है द्वैत नहीं रहता, एकात्म हो जाता है उपासक और आराध्य के बीच में। अगला प्रश्न, भक्त के गुण। भक्त के कौन-कौन से गुण होना चाहिए, वह 25वें नंबर प्रश्न में मैंने बताया हुआ है। एकाकार चित्त वाला, द्वेष रहित, अहंकार रहित, करुणावान, संभाव, क्षमाशील, निर्मोही, मित्रतापूर्ण व्यवहार, यह भक्त के गुण हैं। आपसे पूछा जाएगा निम्न में से कौन सा भक्त का गुण है, आपको बताना होगा। अगला प्रश्न अब हम देख रहे हैं। प्रश्न सिर्फ 25 ही इसमें दिए हैं। आगे आने वाले वीडियो में हम और भी प्रश्न आपको बता देंगे। अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से ले सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।